हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज हम केंद्र और राज्यों के संबंधों के बारे में बात करेंगे। जैसे कि हम पहले भी बात कर चुके हैं कि भारत में फेडरलिज्म को अपनाया गया है, यानी कि भारत के अंदर, संविधान के अंदर केंद्र और राज्यों के संबंधों को बांट दिया गया है। दोनों को अपनी अपनी शक्तियाँ दी गई हैं और दोनों अपने अपने लेवल पे अपने शासन को अच्छे से संभालते हैं। आज हम दोनों के बीच में क्या संबंध है उन्हें डिस्कस करेंगे। केंद्र और राज्य के संबंधों को हम तीन तरह से विभाजित कर सकते हैं, वैधानिक संबंध, प्रशासनिक संबंध और वित्तीय संबंध। देखा जाए अगर हम बात करें संघ और राज्यों के बीच में वैधानिक संबंधों की, तो सबसे बड़ी इसके संबंधों में बात आती है कि जो तीन सूचियां बांटी गई हैं हमारे संविधान के अंदर, संघीय सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघीय सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के अंदर क्या है, वो विषय ही बांट दिए गए हैं, वो शक्तियाँ ही बांट दी गई हैं जिनके आधार पर इनके संबंधों को बांटा जाता है। सबसे पहले जैसे कि हम बात करेंगे संघीय सूची की। संघीय सूची के अंदर क्या है, वो 97 सब्जेक्ट्स आते हैं, जिसके अंदर क्या है, जैसे कि विदेश कार्य, डाक, तार, रेलवे, टेलीफोन, ये सब क्या है, यूनियन लिस्ट में आते हैं। अर्थात इसके ऊपर इसके ऊपर मतलब कि कानून बनाने का अधिकार क्या है, यूनियन को है, यानी कि सेंटर को है। दूसरी तरफ हम देखा जाए, दूसरी तरफ हम बात करें तो राज्य सूची की बात आती है और राज्य सूची में 66 विषय हैं, जैसे खेतीबाड़ी आ गई, स्थानीय स्वशासन आ गया, स्वास्थ्य है, सड़कें, पुलिस, जेल इत्यादि, और इन पर राज्य को कार्य बनाने का अधिकार है। एक और लिस्ट है कॉन्करेंट लिस्ट, यानी कि समवर्ती सूची। अब समवर्ती सूची कहने को तो हमारे संविधान के अंदर केंद्र और राज्य दोनों को पावर दी गई है, लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो हम यहाँ पे क्या कहेंगे कि हमारे यहाँ पर क्या है, इस पे जो भी समवर्ती सूची के बीच में विषय आते हैं, जैसे फौजदारी कानून है, निवारक नज़रबंदी है, विवाह है, संबंध विच्छेद है, ये सब कहने को तो केंद्र और राज्य दोनों इस पे कानून बना सकते हैं, लेकिन काफ़ी हद तक देखा जाता है तो ये भी किसके अंडर आती है, केंद्र के अंडर आती है और केंद्र के कानून ही इसके अंदर लागू होते हैं। तो हम ये यहाँ पे क्या कहेंगे कि ये तीनों सूचियाँ जो हैं ये किसको दिखाती हैं, उसके विधायी संबंधों को दिखाती है। दूसरी तरफ हम ये कहेंगे कि संसद के पास सभी कानून बनाने का अधिकार है कि संसद क्या है, हर एरिया के अंदर कानून बनाती है, लेकिन कई ऐसे एरिया है जहाँ पर कानून बनाने का उसे अधिकार नहीं है। फिर भी क्या है, केंद्र चाहे वहाँ पर कानून नहीं बना सकता, लेकिन फिर भी हम ये कहेंगे कि वहाँ पर क्या है, केंद्र काफ़ी हद तक अपने कानून को लागू करती है। जैसे हम अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की बात करें, लक्षद्वीप की बात करें, दादरा नागर हवेली की बात करें, दमन दीव, यहाँ पर क्या है, राष्ट्रपति केंद्रीय कानूनों को लागू करने के लिए बाध्य नहीं होता, लेकिन इन क्षेत्रों में शांति, सुरक्षा और अच्छी सरकार के लिए राष्ट्रपति का नियम, परिनियम और कानून लागू कर सकता है। अभी राष्ट्रपति चाहे तो अपना कानून वहाँ पर लागू कर सकता है, ठीक है। और इसी तरह से राज्यपाल और राष्ट्रपति को ये शक्ति है कि अनुसूची छः के अंदर राज्य, जो राज्य मिजोरम, असम, मणिपुर, त्रिपुरा, ये सब हैं जहाँ पे जनजातियाँ हैं, वहाँ पे भी कानून बना सकते हैं और संसद चाहे तो उन कानूनों में भी क्या है, परिवर्तन कर सकती है। तो हम ये लिस्ट की बात पहले ही कर चुके हैं कि हाँ अभी केंद्र और राज्यों के बीच में लिस्ट को बांटा गया है, जैसे संघीय सूची है, राज्य सूची है, समवर्ती सूची है और तीनों के अंदर जो है कानून दिए गए हैं। फिर अगर हम आगे बात करें इसके अंदर तो हमारे यहाँ पर क्या है, बयालीसवां संशोधन अधिनियम 1976 के तहत पाँच विषयों की राज्य सूची में से समवर्ती सूची में शामिल किया गया। कहने को मतलब कि ये विषय पहले क्या थे, राज्य सूची के अंदर थे, लेकिन देश की महत्ता को आगे रखकर ये विषय क्या है, राज्य सूची से समवर्ती सूची के अंदर डाल दिए गए। और ये भी किसको अधिकार है, केंद्र को ऐसा करने का अधिकार है। शिक्षा, वन, नाप एवं तोल, वन्य जीव, पक्षियों का संरक्षण, न्याय का प्रशासन, ये सब किसके अंदर आता है, अब समवर्ती सूची के अंदर आता है। जो भाग किसी राज्य के अंतर्गत नहीं आते, संसद उस भाग के लिए तीन सूचियों या उसके अतिरिक्त किसी भी विषय पे कानून बना सकती है। जैसे कि केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेशों पर कानून बनाने का अधिकार भी है वो केंद्र के पास है। ऐसे हमारे यहाँ पर अलग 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 अनुच्छेद डाले गए हैं। उन अनुच्छेदों के तहत हमें क्या दिखाया गया है कि किस तरह से केंद्र को कानून बनाने का अधिकार है, और ये सारे जो अनुच्छेद हैं वो सूचियों के अंडर ही आते हैं। इसके अलावा हमारे यहाँ पर एक और शक्तियाँ हैं, तीन सूचियों के अलावा केंद्र सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची के अलावा हमारे यहाँ पर क्या है, और भी क्या है, अवशिष्ट शक्तियाँ भी हैं और उस पर भी केंद्र को कानून बनाने का अधिकार है, ठीक है। संविधान के अंदर संघ सूची को राज्य सूची, समवर्ती सूची में सबसे ऊपर रखा गया है और समवर्ती सूची को राज्य सूची के ऊपर रखा गया है। मतलब कि इसका मतलब ये है कि संघ और राज्य में से किसी भी प्रकार का अगर आपस में कोई टकराव हो जाता है, यानी कि समवर्ती सूची पर केंद्र भी कानून बना देता है और राज्य भी कानून बना देता है और उनका आपस में टकराव हो जाता है, तो ऐसे में क्या है, केंद्र का कानून लागू होगा, ठीक है। ऐसे ही अगर हम राज्य के क्षेत्र की बात करें तो राज्य क्षेत्र में भी क्या है, विधायी शक्तियों को बांटा गया है। कैसे बांटा गया है, कई ऐसी परिस्थितियाँ आती है जब संसद राज्य के लिए, कहने का मतलब ये है कि अगर देश में कोई ऐसी परिस्थितियाँ आ जाती हैं और ज़रूरत पड़ती है तो जो सब्जेक्ट, जो शक्तियाँ राज्य सूची के अंदर आ रही हैं उनके ऊपर भी क्या है, केंद्र कानून बनाता है और केंद्र का बनाया हुआ कानून वहाँ पर लागू होता है।
अब बात यह है कि केंद्र के पास ऐसी कौन कौन सी परिस्थितियाँ हैं जिसमें केंद्र जो है वो राज्य सूची के अंदर कानून बना सकता है। जैसे जब राज्य सभा एक प्रस्ताव पारित कर दे, हमारे यहाँ पे अनुच्छेद दो सौ उनचास में कहा गया है कि जब राज्यसभा उस दिन सदन में उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई के सदन के टोटल सदस्यों में से दो तिहाई सदस्य अगर राज्य सूची में बनाए गए दी गई शक्ति को केंद्र के अंदर डाल देते हैं, मतलब कि जो राज्य के पास कानून है लेकिन दो तिहाई सदस्य प्रस्ताव पारित करके ये कह दें कि इस विषय पर राज्य की बजाय केंद्र कानून बनाएगा, तो ऐसे में एक वर्ष के लिए वो विषय क्या है, राज्य सूची में से निकलकर केंद्र सूची के अंदर आ जाता है और केंद्र सरकार को उस पर कानून बनाने का अधिकार मिल जाता है। ऐसे ही अगर राष्ट्र के अंदर कोई आपातकालीन स्थिति आ जाए तो भी ये है कि अगर देश के अंदर कोई इमरजेंसी लग जाती है तो अनुच्छेद 250 के अनुसार देश में आपातकालीन स्थिति लागू हो जाने की स्थिति में संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। मान लो कोई बाहर से अन्य देश का हमारे देश पे हमला हो गया या किसी राज्य के अंदर वहाँ की जो संवैधानिक व्यवस्था है वो फेल हो गई है, तो ऐसे में भी क्या है, केंद्र सरकार के हाथ में शक्ति आ जाती है कि वो राज्य सूची के ऊपर कानून बना सकती है। और हम ये कहें कि अनुच्छेद दो सौ बावन के अनुसार जब दो या दो से अधिक राज्य अपने विधानमंडल में ये प्रस्ताव पारित कर दें कि संसद राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाए, तो भी संसद के पास ये अधिकार आ जाता है कि वो राज्य सूची पे कानून बना सकती है। कोई ऐसा विषय है, अगर दो तीन राज्यों को मिलकर ये लगता है कि कानून जो है वो केंद्र के द्वारा बनाना चाहिए, केंद्र उसको लागू करे और केंद्र ही उसको बनाए, तो ऐसे में वो विषय क्या है, अगर वो एप्लीकेशन देकर रिक्वेस्ट करके चाहें तो वो विषय क्या है, राज्य सूची से निकलकर केंद्र सूची के पास चला जाता है। ठीक है, आगे हम कहाँ कई कई ऐसे कानून पहले भी पारित हो चुके हैं, ठीक है ना। अगर संसद द्वारा कानून बनाए जाने के बाद भी अपने विधानमंडल में ऐसा प्रस्ताव पारित करते हैं तो राज्य में भी ये कानून लागू हो जाएगा। इस तरह कुछ कानून पहले भी हैं, जैसे जल प्रदूषण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, वन्य जीव संरक्षण उन्नीस सौ बहत्तर, मानव अंग प्रतिरोपण अधिनियम। तो ये सारे क्या है कानून पहले भी ऐसे हैं जिनको केंद्र के द्वारा बनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय समझौता लागू करने के उद्देश्य से जितने भी अंतर्राष्ट्रीय समझौते होते हैं, अनुच्छेद दो सौ तिरपन के अनुसार संसद अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौतों को लागू करने के उद्देश्य से भी राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। तो हम यहाँ पे ये कहेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय संधि करनी है और समझौता करना है तो राज्यों को अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे कोई भी विदेशी संबंध बनाने का अधिकार नहीं है, वो पावर सिर्फ केंद्र के पास है। कोई भी विदेशी नीति बनाने की, कोई विदेश नीति बनाने की, विदेशी संबंध बनाने का केंद्र को अधिकार मिला है। तो अगर राज्य सूची में अंकित विषय के ऊपर कोई अंतर्राष्ट्रीय संधि करनी है तो ऐसे में वो विषय क्या है, राज्य सूची में से निकलकर केंद्र सूची पे आ जाता है और केंद्र सूची का अधिकार लागू होता है। जैसे देखा जाए कुछ इस तरह के कानून हैं, जैसे संयुक्त राष्ट्र अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, जनेवा समझौता अधिनियम 1960 और अपहरण के खिलाफ अधिनियम उन्नीस सौ बयासी इसी के अंतर्गत आते हैं।
नेक्स्ट अगर हम आगे बात करें कि राज्य विधानमंडल पर केंद्र का नियंत्रण, कि राज्यों के ऊपर केंद्र का कितना नियंत्रण है, राज्यों की जो विधानसभा है वो केंद्र के कितने अधीन आती है, तो हम ये कहेंगे कि राष्ट्रपति शासन के दौरान, और राष्ट्रपति शासन कब लगता है, जब आपातकाल आती है, तो राष्ट्रपति शासन के दौरान अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के दौरान भी राज्य की जितनी भी विधानमंडल की शक्तियां हैं वो सारी शक्तियां संसद के पास चली जाती हैं और उन पे भी कानून बनाने का अधिकार किसके पास आ जाता है, संसद के पास आ जाता है। राष्ट्रपति शासन के उपरांत भी संसद के द्वारा बनाया गया कानून क्या है वहाँ पर लागू होता है। जैसे कि कुछ केंद्र का राज्य सूची पर कैसे नियंत्रण होता है, राज्यपाल कुछ प्रकार के राज्य विधेयकों को राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए सुरक्षित रख सकता है। राज्यपाल चाहे तो कुछ कानूनों को लागू करने से पहले राष्ट्रपति से स्वीकार करने के लिए रख सकता है। ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति के पास वीटो पावर होती है, यानी राष्ट्रपति चाहे तो उस कानून को खारिज भी कर सकता है और चाहे तो उस पर प्रतिबंध भी लगा सकता है या उसको लागू भी कर सकता है। ये राष्ट्रपति की अपनी मर्जी पे डिपेंड करता है। तो वित्तीय आपातकालीन की स्थिति में भी विधानमंडल के द्वारा पारित धन और विधेयक राष्ट्रपति के द्वारा सुरक्षित रखने का आदेश दिया गया है। तो हम ये कहेंगे कि इस तरह से कई तरह के विधेयक हैं जो राष्ट्रपति के द्वारा क्या है, प्रशासनिक तौर पर रखे जाते हैं और उनको किया जाता है। तो ये क्या है, केंद्र और राज्य के कुछ संबंध हैं जो हमने पढ़े हैं कि केंद्र और राज्यों में किस तरह के वैधानिक संबंध पाए जाते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आई होगी। Thank you so much.